जी नमस्ते, मैं निर्मल, आप सबको निर्मल बत्तख फार्म में स्वागत करते हैं। देखिए, आप लोगों का अक्सर जो है वो कॉल आता है कि हम जो हैं बत्तख फार्म खोल तो लें, लेकिन हम इसको बेचें कहाँ पर। तो देखिए, इतना जो है खाने पीने की जो है जो भी चीज़ है उसको बेचने में इतना दिक्कत नहीं आता है जितना कि आप लोग सोच रहे हैं। कहीं भी बेचिएगा तो कहीं भी बिक जाएगा आपको। और बत्तख का ही आज न कल जो है बत्तख का ही फार्म जो है वह सबसे आगे आएगा। आप लोग जानते ही होंगे कि टीवी पर जो है वो डॉक्टर जो है चीख चीख के कह रहा है कि ऐसा है कि मुर्गी फार्म वाले जो है इतना एंटीबायोटिक डाल रहा है कि दवाई जो है वो असर ही नहीं करता है आदमी के शरीर पर। तो जब ये डॉक्टर आपको खुलेआम कह रहा है कि आदमी के शरीर के ऊपर में जो है काफ़ी बुरा असर पड़ता है एंटीबायोटिक डाल के, और बत्तख जो है इसमें एंटीबायोटिक दिया नहीं जाता है, जिसके कारण से इसमें न तो डॉक्टर कोई परेशान हो सकता है, न कोई इंसान के ऊपर में जो है ये आपका कोई बुरा असर पड़ता है। और फिर देखिए, आप लोग सोचते हैं कि कहाँ हम बेचें इसको, तो देखिए आप जैसे बच्चे लीजिएगा तो बच्चे जब लीजिएगा तो अचानक थोड़े ना आप मार्केट करने लगिएगा, अचानक मार्केट तो होगा नहीं, आपको छः महीना के बाद वो अंडा देगा। तो छः महीना के बाद जो अंडा देगा वो आपको, तो एक लंबा वक्त हो जाता है और आसपास के आदमी ऐसे ही फार्म वाले को जानने लगता है कि यहाँ पर जो है वह बत्तख है। तो आपको जैसे ही अंडा देना शुरू कर देगा, आप यकीन मानिए एक एक घर में जो है आपको दस पीस पंद्रह पीस अंडे जो है वह जाता है। ऐसा कोई घर नहीं जिसमें जो है पाँच पीस से कम जाता हो। तो फिर आपको देख ली देख लीजिए, बेचने में कोई दिक्कत नहीं आने वाला है, किसी भी शर्त पर नहीं आपको जो है वो दिक्कत आने वाला है। सिर्फ आपको हौसला रखना पड़ेगा। अब चलना तो आपका ही काम है, हम तो सिर्फ आपको यही कह सकते हैं कि बेचने की जो है कोई दिक्कत नहीं आता है। तो बाकी रहा कि किसी फार्म वाले से कॉन्ट्रैक्ट कीजिएगा, आप एग्रीमेंट कीजिएगा, तो उसमें सबसे बड़ा दिक्कत क्या है कि मेहनत आप कीजिएगा और ले जाएगा वो फार्म वाले। अब मान लीजिए कोई फार्म वाले कह रहा है कि हम आठ रुपये जो है वो अंडा ले लेंगे, तो आठ रुपये अंडा तो वो ले लेगा, लेकिन उस पर शर्त ये लगा लेगा वो कि हमको इतना हज़ार अंडा जो है एक साथ चाहिए, तभी हम आपके पास से उठाएंगे, नहीं तो किराया जो है वो आपको देना पड़ेगा। तो फिर ये बता बताइए मुझे कि आपको क्या मिलने वाला है। उस अंडा को आप फेंक तो दीजिएगा नहीं। गर्मी का मौसम है तो आपको फ्रिज में डालना ही पड़ेगा। और फ्रिज में डालिएगा तो उससे बच्चे नहीं निकाल सकते हैं आप, क्योंकि फ्रिज जो है वह माइनस में चला जाता है तो इसका भ्रूण जो है वैसे ही मर जाएगा उसमें। वह सिर्फ़ जो है वह खाने के काम में ही आता है तो आप खाने वाले को ही दे सकते हैं, किसी हैचरी वाले को नहीं दे सकते हैं। तो आपके पास में अगर कोई हैचरी वाले हैं तो उसको तो दे के आप जो है वह फ़ायदा ले सकते हैं। लेकिन आपको जो है एक फ्रिज रखना पड़ेगा और एक इंक्यूबेटर रख लीजिए आप। उससे जो है आपको अधिक फ़ायदा हो जाएगा। अगर नहीं अंडा बिक रहा है तो बच्चे बना लीजिए, बच्चे बिक जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर बच्चे को बड़ा कर लीजिए। बिक ही जाएगा आपको हर हाल में। इसको बेचने की इतनी जल्दी नहीं होता है मुर्गी की तरह कि हमको चालीस दिन में जो है वह बेचना ही पड़ता है। इस तरह का कोई कोई कुछ नहीं है। आप आराम से जो है आपका मार्केट जो है अपने आप बन जाएगा। अब हमारा देख लीजिए कि सहरसा ज़िला में आप जहाँ मर्ज़ी देख लीजिए, पहला फार्म जो है हम यही खोल रखे हैं। और आदमी हर जो है काफ़ी जो है वो आता है। आज भी अभी ये सुबह सुबह का टाइम है, ये लगभग जो है ये नौ बज रहा है और हमने जो है चार आदमी को जो है वापस कर चुके हैं, क्योंकि अंडा जो है इतना दिया नहीं है जो हम सबको देते, क्योंकि हम दूसरे फार्म वाले को दे रहे हैं तो हमको तो अधिक रुपए हमको उसमें मिल जाता है। तो हम बच्चा ही बनाने के लिए जो है अंडा जो है उसमें डाल दिए हैं। कोई रिजेक्ट वाले होता है तो हम दे देते हैं आम पब्लिक को या दुकान वाले को। बाकी देखिए आप लोगों को इतना दिक्कत नहीं आने वाला है जितना आप लोग सोच रहे हैं। आपका मार्केट जो है अपने आप बन जाएगा, या एक बार जाके आपको दुकान वाले को कहना पड़ेगा कि भाई जो है हमारे पास में बत्तख का अंडा है, आपको अपने आप बिक जाएगा। बाकी देखिए मार्केट तो करना आपको ही पड़ेगा, हम तो कर नहीं पाएँगे। बाकी रहा के सहरसा ज़िला में मैं पहला फार्म खोला हूँ और अपने आप मार्केट हमारा जो है वो बन गया। बाकी आप लोगों को वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।